Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस बार का जो क्वेश्चन पेपर हम लोग डिस्कस कर रहे थे NTA-UGC NET के 2023 के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो ऑलरेडी हम लोगों ने इससे रिलेटेड एक वीडियो कर लिया जिसमें हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक डिस्कस कर लिया। अभी हम रिमेनिंग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप का नाम है, ये नाम सर्च करके आप ग्रुप ज्वाइन कर लेना। फिर मेरे क्लासेस के जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होते हैं आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा, ठीक है। Unacademy पे भी मुझे फॉलो कर लेना। फॉलो करने के लिए कोड है ANUKAMPA. Unacademy के प्लेटफॉर्म पे ANUKAMPA कोड से आप कोई भी क्लास अनलॉक कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। और मेरे प्रोफाइल में जाने से बहुत सारे FREE classes भी है, वो भी आप देख सकते हो। अभी Unacademy के साइट से नेट के लिए सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हो तो 25% डिस्काउंट चल रहा है थ्री मंथ्स के सब्सक्रिप्शन पे और नाइन मंथ के सब्सक्रिप्शन पे, ठीक है। तो आप उसी हिसाब से ले सकते हो। ये जून के एग्ज़ाम के लिए, ये दिसंबर के एग्ज़ाम के लिए है। तो आप अगर लेना है तो 31 March से पहले पहले आपको लेना होगा। ANUKAMPA कोड लगाने से ये डिस्काउंट आपको मिलेगा। फिर आपको दोनों पेपर मिल जाएगा एक ही सब्सक्रिप्शन में, एंड जितने भी एडुकेटर्स है सबके क्लास आप देख सकते हो। चलो फिर आप स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 से डिस्कस करेंगे। यहाँ पे पूछा है कि टी वैल्यू कितना होगा अगर between group variance and within group variance का वैल्यू गिवन है। तो देखो, हमें ये पता है, हम एफ का वैल्यू, एफ का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था कि बिटवीन ग्रुप वेरिएंस को डिवाइड करना होता है विद इन ग्रुप वेरिएंस से। अभी बिटवीन ग्रुप वेरिएंस का वैल्यू 200 है, विद इन ग्रुप वेरिएंस का वैल्यू 50 है, तो ये डिवाइड करके मिला 4, लेकिन ये तो एफ का वैल्यू है, ठीक है। आपको पूछा है टी का वैल्यू कितना है, तो टी एंड एफ में क्या रिलेशन है। तो एक रिलेशन है, मैथमेटिकल रिलेशन ये है, T square equals to F, ठीक है। तो एफ का वैल्यू हम हमें मिला 4, एफ के जगह पे हम 4 पुट करेंगे तो टी स्क्वायर हो जाता है 4, दैट मीन्स टी हो जाएगा 2, ठीक है। तो option number two is the correct option. Question number 22 देखते हैं। इस बार दो ही स्टैटिस्टिक्स पूछा गया, एक था ये, एक था ये। ओके, तो यहाँ पे पूछा है कि अगर कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का वैल्यू, मतलब आर का वैल्यू अगर 0.50 है, 0.50, तो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट टोटल टेस्ट का, ठीक है, ओवरऑल पूरे टेस्ट का रिलायबिलिटी कोफिशिएंट कितना होगा। तो ये दोनों पार्ट का रिलायबिलिटी कोफिशिएंट दिया हुआ, मतलब ये है, ये जो हम लोग एक ही बार टेस्ट लिया गया उनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया, ठीक है। तो ये कौन सा था जो हम स्प्लिट हाफ मेथड यूज़ करते हैं, है ना, तो वो है ये। तो स्प्लिट हाफ मेथड में आपका फॉर्मूला ये है, जिसको हम इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी बोलते हैं ना, कि टेस्ट एक ही बार लेते हैं उसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, तो एंड फिर वो हम स्प्लिट हाफ मेथड यूज़ करके करते हैं। तो इसमें आपका फॉर्मूला, तो टोटल टेस्ट का जो रिलायबिलिटी है वो निकालने के लिए आपको करना होगा twice R divided by one plus R, ठीक है। ये फॉर्मूला आप लोग नोट डाउन कर लेना। तो आर के जगह पे आ जाएगा पॉइंट फाइव जीरो, आर के जगह पे दे देना पॉइंट फाइव जीरो, फिर ये कैलकुलेट कर लो, टू इंटू पॉइंट फाइव जीरो होने से ऊपर हो गया वन, नीचे हो गया वन पॉइंट फाइव, ठीक है। फिर इसको आप कर लो, ऊपर हो जाएगा टेन, नीचे हो जाएगा फिफ्टीन, तो टेन को फिफ्टीन से डिवाइड कर लो, आपको मिलेगा पॉइंट सिक्स सेवन। तो option number two is the correct option. Next पूछा है कि पैरामेट्रिक एंड नॉन पैरामेट्रिक में कॉमन क्या है, कॉमनली वो लोग क्या शेयर करते हैं, तो ये दोनों इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, इनमें से कौन सा किसमें हम स्नोबॉल सैम्पलिंग टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। तो देखो स्नोबॉल सैम्पलिंग ये होता है कि जब हम लोगों के पास सैम्पल साइज बहुत कम होता है, ठीक है, हम जिसके ऊपर स्टडी करना चाहते हैं उससे रिलेटेड अगर सैम्पल बहुत ही कम होता है तो हमें स्नोबॉल सैम्पलिंग यूज़ करके अपना सैम्पल साइज को बढ़ाना होता है, ठीक है। तो इसमें से स्टूडेंट्स विद बहुत लोगों में हियरिंग इम्पेयरमेंट्स है, तो ये हमें पता है, इसमें सैम्पल साइज बड़ा होगा। अनट्रेंड स्कूल टीचर्स, ये भी कौन कौन अनट्रेंड है हम हमें पता हो सकता है, ठीक है, तो ये भी यहाँ पे भी सैम्पल साइज बड़ा होगा। फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स, ये भी यहाँ पे भी सैम्पल साइज बड़ा होगा। लेकिन नॉन हेटेरोसेक्सुअल पर्सन कौन कौन है ये हमें ज़्यादा पता नहीं है, ठीक है। तो फिर अब क्या होगा, फिर इनसे रिलेटेड अगर हमें स्टडी करना है तो हमें स्नोबॉल सैम्पलिंग यूज़ करना होगा, क्योंकि अगर एक दो पर्सन ऐसा हमें पता है जो नॉन हेटेरोसेक्सुअल है तो फिर आ, हम क्या करेंगे, उन लोगों के हेल्प से हम लोग अपने सैम्पल साइज को बढ़ाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे पूछा है कि हैंडल एंड लॉवर्स के according reflective level of teaching के स्टेप्स uh, को सीक्वेंस में लगाओ। तो देखो हैंडल हैंडल एंड लॉवर्स ने रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग से रिलेटेड थ्री स्टेप्स दिया था। फर्स्ट लेवल में, फर्स्ट स्टेप में उन्होंने बोला था कि हम पहले क्या करेंगे, हम पहले बच्चों को different different functions, different different actions, different different skills के बारे में सिखाएंगे। फिर हम ये देखना चाहेंगे कि उन लोगों ने कितना सीखा है, तो हम उनको प्रैक्टिस करने के लिए देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे प्लान करेंगे कि किस तरीके से उनके रिफ्लेक्शन को देखा जाएगा, एंड फिर उसके बाद देखा, उसके बाद ये सोचा जाएगा कि जो भी रिफ्लेक्शन हम लोगों ने देखा, मतलब बच्चों ने जो भी सीखा, क्या आ, वो क्या वही उनको सीखना था, ठीक है। वो होता है एथिकल कंसिडरेशन, मतलब हम ये देखते हैं कि जो भी कंसिक्वेंसेस हमें मिला वो राइट है या रॉन्ग है, ठीक है, ये देखा जाता है। तो option number four is the correct option. Question number twenty six देखते हैं, ये बहुत इजी क्वेश्चन है कि over a period of time student के जो वर्क है उनका कलेक्शन, ठीक है, मतलब uh, एक टाइम पीरियड में बच्चों का जो ओवरऑल अचीवमेंट होता है, ठीक है, उनको कलेक्ट करना, ये कहाँ पे किया जाता है, पोर्टफोलियो में किया जाता है। रूब्रिक जो होता है ये एक स्टैंडर्ड स्कोरिंग टूल है। रूब्रिक यूज़ करके हम स्कोर प्रोवाइड कर सकते हैं, जैसे कि एंड पोर्टफोलियो कैसा होता है, हम लोग का जैसे सीवी है ना, हम लोग का सीवी है, बायोडाटा होते हैं, वो पोर्टफोलियो में आते हैं, ठीक है। और किसी के अगर सीवी को मार्क्स देना है, ठीक है, किसी के सीवी को आप इवेलुएट करना चाहते हो, मार्क्स देना चाहते हो, तो आपको रूब्रिक यूज़ करना पड़ेगा। और रिफ्लेक्टिव जर्नल क्या है, हम जैसे खुद के रिफ्लेक्शन को देखते हैं कि हमने कैसा, मानो कि ये क्लास ख़त्म होने के बाद मैं ये देख सकती हूँ कि मैंने आज कैसा पढ़ाया, क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स था, उनमें से कौन कौन सा ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ, कौन कौन सा नहीं हो पाया, ठीक है, ये सब कुछ देखना, खुद के टीचिंग के टीचिंग को रिफ्लेक्ट करना, खुद के टीचिंग को देखना, ये स्टूडेंट भी यूज़ कर सकते हैं। वो लोग ये देख सकते हैं कि आज के क्लास में हम लोगों ने क्या क्या सीखा, उनमें से कौन कौन सा समझ में आया, कौन कौन सा नहीं आया, क्यों नहीं आया, ठीक है। तो खुद के रिफ्लेक्शन देखना वो होता है रिफ्लेक्टिव जर्नल। और एनेक्डोटल रिकॉर्ड में क्या करते हैं, कोई स्पेसिफिक एपिसोड या कोई स्पेसिफिक इवेंट्स है आपके स्कूल लाइफ से रिलेटेड, तो फिर उनको डिटेल में लिखा जाता है, नैरेटिव फॉर्म में, मतलब डिस्क्राइब करके लिखा जाएगा, तो वो होता है एनेक्डोटल रिकॉर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, ये कौन से कैटेगरी में आएगा, एंडरसन एंड क्रैथोल के अकॉर्डिंग पूछा है आपको। हम लोगों ने ये पढ़ा था ना यूनिट सेवन के बी पोर्शन में कि जो कॉग्निशन, जो ब्लूम टेक्सोनॉमी हम लोगों ने पढ़ा था, है ना, cognitive domain, affective domain, psychomotor domain, ऐसे करके पढ़ा था। तो यहाँ पे पूछा था कि ये कौन सा लेवल से रिलेटेड है, कि लर्नर्स क्या कर पा रहे हैं, लर्नर्स मेजरिंग फ्लास्क यूज़ करके केमिकल के वॉल्यूम मेजर कर पा रहे हैं, ठीक है, मतलब आपने सिखाया होगा तो अभी वो कर पा रहे हैं, तो ये एप्लीकेशन लेवल वाला हो गया। तो option number two is the correct option. Question number twenty eight देखते हैं कि इनमें से कौन सा करेक्ट सीक्वेंस होगा किसके लिए, कि एक टीचर है, टीचर के जो उनका करियर स्टेज से रिलेटेड कौन सा करेक्ट होगा। मतलब टीचर पहले क्या करेंगे, एक बिगिनिंग टीचर होंगे, पहले वो जॉब ज्वाइन करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे उनके अंदर स्किल डेवलप होगा, वो प्रोफिशिएंसी आ जाएगी उनके अंदर, <coughs> देन वो एक्सपर्ट बन जाएंगे, है ना, उसके बाद वो लीड कर सकते हैं। मतलब जब एक्सपर्ट बन जाते हैं तो आ, उनके अंदर लीडिंग क्वालिटी आ जाते हैं, दूसरों को लीड कर पाना, गाइडेंस दे पाना, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty nine, sorry, which of the following is a tool being used to create. अच्छा, ई पोर्टफोलियो क्रिएट करने के लिए क्रिएट करने के लिए हम कौन सा टूल यूज़ करते हैं, तो ये होता है महारा, ठीक है, महारा टूल यूज़ किया जाता है ई पोर्टफोलियो क्रिएट करने के लिए। और यहाँ पे पूछा गया इनमें से कौन सा लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में नहीं आते हैं, ठीक है, तो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में नहीं आते हैं स्वयं प्रभा, क्योंकि स्वयं प्रभा क्या है, यहाँ पे ये डीटीएच चैनल है, यहाँ पे थर्टी फोर चैनल आते हैं, ठीक है, तो ये लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम से रिलेटेड नहीं होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं which of the following is a Distinguished characteristic of web 2.0। अच्छा, सबको पता है वेब 2.0 में कौन-कौन से आते हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, है ना, जो सोशल मीडिया होते हैं, ठीक है। तो वेब 2.0 के मेन कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि यहाँ पे हम ये इंटरेक्टिव सोशल मीडिया, मतलब हम यहाँ पे, अ, कुछ भी शेयर कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं ना, तो वो होता है web 2.0। Which of the following is not an essential activity of instructional designing. Instructional designing से रिलेटेड मॉडल्स हम लोगों ने पढ़ा था यूनिट 8 के बी पोर्शन में। तो वहाँ पे हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स पढ़ा था, जैसे एडी मॉडल पढ़ा, एश्योर मॉडल पढ़ा, डिक एंड कैरी मॉडल पढ़ा था, है ना। तो इंस्ट्रक्शनल डिजाइनिंग में हम एक्चुअली क्या करते हैं, लर्नर के नीड के नीड से स्टार्ट करके उनको इवेलुएट करने तक, ठीक है, जो प्लान करते हैं वो होता है इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन करना। तो यहाँ पे लर्नर के नीड को डेफिनेटली देखा जाएगा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग लर्निंग मटेरियल डेवलप किया जाएगा, लास्ट में उनका इवेलुएट किया जाएगा। तो कौन सा एसेंशियल नहीं है कि लर्नर्स, अ, कौन-कौन से लर्नर्स को एनरोलमेंट देना है, ये आइडेंटिफाई करना, ये नेसेसरी नहीं होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं नेक, नेक जो, अ, ग्रेडिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, तो, अ, ये किसका एग्जाम्पल है, तो ये है क्वालिटी एश्योरेंस, क्योंकि ग्रेडिंग प्रोवाइड करना मतलब क्वालिटी को एश्योरेंस दे रहे हैं ना, जिसको, जिस इंस्टीट्यूशन को नेक ने ए प्लस प्लस दे दिया, तो इसका मतलब क्या है कि, अ, ये, ये, उन्होंने एश्योरेंस दे दिया कि ये एक क्वालिटी का Education है, ये इस इंस्टीट्यूशन में क्वालिटी का Education मिलता है, ठीक है, इस तरीके से। तो नेक का जो ग्रेडिंग सिस्टम होता है that is an example of quality assurance. Then, uh, which one of the following basic elements of administrative process suggested by Henri Fayol. Henri Fayol ने, uh, क्या क्या बेसिक एलिमेंट सजेस्ट किया था एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस से रिलेटेड? तो हेनरी फेयोल ने टोटल 5, uh, एलिमेंट सजेस्ट किया था, uh, जैसे कि एक है आपका, uh, प्लानिंग, एक है ऑर्गेनाइजिंग, एक है आपका कोऑर्डिनेटिंग, एक है कमांडिंग, एक है कंट्रोलिंग, ठीक है। लेकिन कोऑपरेटिंग वाला नहीं था, तो इसीलिए फोर्थ ऑप्शन नहीं होगा। कौन सा नहीं है पूछा, फोर्थ ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं नेशनल पॉलिसी ऑफ Education 2020 के अकॉर्डिंग जो जनरल Education काउंसिल है इसका काम क्या है, तो इसका काम है एकेडमिक स्टैंडर्ड सेटिंग, ठीक है, मतलब, अ, क्या-क्या हम लर्निंग आउटकम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो सब कुछ डिसाइड करना जनरल Education काउंसिलिंग का काम है, ठीक है, काउंसिल का काम है। Okay, one of the accreditation scheme under NABET, NABET के अंदर, अ, इनमें से कौन सा स्कीम है, तो देखो NABET क्या है, इनका फुल फॉर्म है national accreditation board of Education and training, ठीक है, and it is one of the statutory body, uh, under QCI, QCI के अंदर आते हैं ये। एंड QCI एक ऑटोनॉमस बॉडी है, आप लोगों को पता है, quality council of India quality से रिलेटेड है, ठीक है। अ, और, अ, तो ये बॉडी जो है ये, अ, ये QCI के अंदर आते हैं और इनके साथ रिलेटेड टोटल 3 बेसिक सेक्शन है। एक है स्कूल गवर्नेंस से रिलेटेड एंड एक है आपका एजुकेशनल एंड सपोर्ट प्रोसेस से रिलेटेड और एक है परफॉर्मेंस मेजरमेंट एंड इम्प्रूवमेंट। इन सब में ये क्वालिटी को देखते हैं, तो उनमें से एक यहाँ पे दिया हुआ है स्कूल गवर्नेंस। नेक्स्ट हम देखते हैं question number 37, which is not the definition of disability.
as seen by Human Rights and Equal Opportunity Commission. तो इनमें से कौन सा डिसेबिलिटी में नहीं आते हैं? तो आ, तो ये सब कुछ तो आते हैं ना। डिसेबिलिटी मतलब किसी भी तरीके का फिजिकल या मेंटल फंक्शन अगर लॉस है, ठीक है, जिसके वजह से वो नॉर्मल पीपल जैसा नहीं है, तो फिर ये होगा, ये होगा और ये भी होगा। थॉट प्रोसेस को अफेक्ट करना मतलब मेंटल प्रॉब्लम है इनका, ठीक है। तो लेकिन इमोशनल स्ट्रेस रिलेटेड नहीं है। इमोशनल स्ट्रेस तो इमोशनल इमोशन से रिलेटेड है ना, तो ये डिसेबिलिटी से रिलेटेड नहीं है। 38 आईसीएफ मॉडल के अकॉर्डिंग पूछा है इनमें से कौन सा एक कंपोनेंट है डिसेबिलिटी का। तो हम लोगों ने आईसीएफ मॉडल में पढ़ा है activities and participation is a component of disability according to ICF model. Then how many categories of disabilities are included, ये क्वेश्चन ट्वेंटी वन में भी बहुत आया है, दो दो शिफ्टों में आया था, अभी भी पूछा है। आरपीडब्ल्यूडी एक्ट के अकॉर्डिंग कितने टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटी है? 21 टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटीज है, ठीक है। तो आज के लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। A child from culturally background family, एक ऐसा बच्चा है जो बैकवर्ड कल्चर से है, ठीक है, तो फिर आपके स्कूल में उन्होंने एडमिशन लिया, तो आप अगर उस स्कूल के हेड हो तो आपको क्या करना चाहिए? तो आप लोग ऑप्शन पढ़ के देखना। तो हम क्या करेंगे, उनको नॉर्मल क्लास में ही डालेंगे, लेकिन हम उनके लिए कुछ स्पेशल अरेंजमेंट भी रखेंगे, क्योंकि वो बैकवर्ड कल्चर से है ना, तो उसको उसको समझने में या फिर करिकुलम लेने करिकुलम समझ में समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए हम क्या करेंगे, कुछ स्पेशल अरेंजमेंट भी उनके लिए रखा जाएगा, ठीक है, उनके नीड के ऊपर फोकस करके। ओके, फिर रिमेनिंग क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे आज Unacademy के प्लेटफॉर्म पे, आप लोग ज़रूर से ज्वाइन करना। ये है FREE class, बिल्कुल FREE class 445 पे है एंड इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड क्लास ज्वाइन करने के लिए कोड है ANUKAMPA, ठीक है, इस, ये FREE class है ANUKAMPA। तो यहाँ पे हम रिमेनिंग क्वेश्चन आज डिस्कस कर लेंगे। ओके, तो ये है Unlock Code. ओके, Unacademy पे भी मुझे फॉलो कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब करके रख देना चैनल को। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, बाकी क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। आज पहले हम Unacademy पे कर लेते हैं, आप लोग आज आज आ जाना 445 पे, ठीक है। ओके, फिर थैंक यू एवरीवन।